नमस्कार आप देख रहे हैं गितांज दीवी प्रस्तुत हैं समाचार स्वक्त की बड़ी खबर चोरांटी पहाडी में एक व्यक्ति का शवबरामत आक्रोशित लोगों ने सलक जाम कर दिया घंटों तक आवगमन रहा बाद के साकेत मिश्वी की रिपोर्ट कांडी से खबर है थाना शेतर अंतरगरत कांडी मजियाओं मुख्य सडक इसते चोरांटी पहाडी में सडक से पश्चिम की ओर एक व्यक्ति का शवबरामत हुआ है मिरी जानकारी के अनुसार चरवाहों ने शवब को देखा धीरे धीरे ये खबर पूरे शेतर में आग की तरह पैल कई थाना शेतर अंतरगरत मजिगावा गाउनिवासी स्वर्गे बुधु यादव के 45 वर्षे पुत्र उपेंद्र यादव के रूप में परिजनों ने शव की पहचान की उप्त पहाडी में शव होने की सूचना पाकर कांडी पुलिस मौके पर पहुची शिनात कर शव को पोसमाटम के लिए सदर अस्पताल गरवा भीजे जाने की तैयारी की जा रही थी कि मृतक के परिजनों ने शव ले जाने से रोक दिया घरवाले परिवार वालो का रो रोकर बुरह हाल है अभीता को पस्तित लोगों में आक्रोश है मुखे सलक पर पंक्ती बद्ध तरीके से एक कई बाइक लगा कर सलक को जाम कर दिया सलक पर बैठी आक्रोशित भीड ने टायर जला कर पोलिस के विरुद्धा आक्रोश जताया मृतक का पुत्र विकास यादव ने जवानकारी देते होई बताया कि मेरे पिता जी घर से बीते 8 माई के सुबहा तकरीबन 7 बजे अपनी बहन के घर सलगा गाउं के लिए निकले थे 9 माई को सुबहा तकरीबन 8 बजे वे अपने घर आने के लिए निकले तब से वे गायब थे मृतक के परिजनों ने काफी खोजबीन की लेकिन कुछ भी पता नहीं चल सका मृतक अपने पीछे पत्नी एक पुत्र वद दो पुत्री छोड़ गया सड़क पर जाम करने को लेकर बैठे लोगों ने बताया कि ठीक इसी प्रकार की घटना चोरांटी पहाडी में ही बीते मई महीने में देखने को मिले आकरोशित लोगों ने वरिये पुलिस पदधिकारी को मौके पर पहुशने की मांग को लेकर सड़क जाम कर दिया घंटों तक आवगमन बाधित रहा परहाल इस खबर को लेकर क्या कुछ आपका कहना है कमेंट में जरूर बताए और ऐसी ही खबरों को देखते रहने के लिए तुरन सब्सक्राइब करें आपका अपना चैनल गतांश टीवी रांची एलिमेनियम वर्क्शॉप एलिमेनियम से समबंदे सभी परकार के कारे किये जाते हैं हमारा पता है कचहरी रोल ब्लॉक के सामने नगवाम फार्ट नमबर आर गड़वा जारखन अधिक्रित विक्रेता शिरी लक्ष्मी इलेक्रिकल्स लक्ष्मी मार्केट सही जना मोर गड़वा